Hello everyone, welcome to Finstreet, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्रिप्टो एक्षेंज टोकन क्या होते हैं, कुछ पॉपुलर क्रिप्टो एक्षेंज टोकन के बारे में भी बात करेंगे, एंड साथ हम बात करेंगे एक और टोकन के बारे में जिसका नेम है Mx Token, जो नेटिव टोकन ह में MxC एक्षेंज का या आप कह सकते हो MxC ट्रेडिंग प्लाटफोर्म का, एंड हम देखेंगे क्या सेवल यूज केस बेनिफिट्स व आपको पर वाइट करता है, एंड काफी हेल्पूल हो सकता है आप सब के लिए, साथ हम यह भी बात करेंगे कि कि किस तरह आप उस Mx T प्लाटफोर्म पे, तो इस सारी बाते हैं आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे, एंड इस सारी बाते हैं आप सभी कि लिजवानी बहुत ज़दा ज़रूरी रहेंगी, so be with me till the end of video, so that you can get each and every possible information from this video. So start on करते हैं हमारी वीडियो को, तो जो crypto exchange token क्या होते हैं, यह digital asset होते हैं, जो native होते हैं crypto currency exchange के, crypto exchange अपने खुद के token भी लिस्ट कर देते हैं, कई reasons के लिए, and कभी कबार exchange owners tokens को दे देते हैं users को as incentive, काफी exchange tokens जो होते हैं, उनको design किया जाता है, ताकि एक्षेंज की liquidity बढ़ा सके, या trading activity को incentivize कर सके, या exchange community governance process को facilitate कर सके, काफी crypto currency exchange tokens जो होते हैं, उनको initially distribute किया जाता है, IEO के through, that is initial exchange offering, जो ICO का ही part है, ICO, that is initial coin offering का part, IEO की edition में हम बात करते हैं, जो crypto exchange users होते हैं, वो occasionally भी obtain कर सकते हैं, exchange tokens को through an airdrop, जो काफी famous है, और आप मैं mention करूंगी कुछ ऐसे popular exchange tokens जिनके बार में आपने सुना भी होगा, जैसे Binance का BNB coin, KU coin का KCS, तो ये काफी अच्छे coins हैं, और काफी अच्छे फाइदे देते हैं, काफी फाइदे होते हैं इनसे, लेकिन अब हम बात करेंगे, एक ऐसी exchange coin की, जो की आपको काफी several benefits provide कर सकता है, हम बात करेंगे MX token की, जो MEXC exchange का native token है, थोड़ी से introduction ले देते हैं कि MEXC global है क्या, जो MEXC global है, वो एक user demand driven platform है, जो quickly select करता है high quality projects को, जो यहाँ पर user की trading की need होती है, उसके according ये select कर लेता है, बहुत अच्छी performance, brilliant performance देखने को मिली है MEXC exchange की spot market में, अगर इसकी speed और service देखी जाए, तो इसको users क्या बोलते हैं, next binance बोलते हैं, इसका जो popularity और structure है MEXC का, वो बहुत ज़्यादा worth है, means इसकी जो market value से ज़्यादा worth करता है, और अब हम बात करते हैं MX token की, जो centralized exchange का native token है, MEXC पर MX के काफी फाइदर, means जिन्होंने भी MX tokens की holding रखी हुए, तो काफी फाइदों को गेन कर सकते हैं, काफी फाइदों के याँपर अगर MX की value from sport को देखा जाए, तो उसकी progress काफी अच्छी दिखाई दे रही है, and वो leader भी बन सकता है, among several exchanges, As per the data from MEXC, November 2021 में कुछ users थे, जिन्होंने use किया थे 1000 MX, ताकि participate कर सके जितने भी events हो रहें MEXC global पर, and उन्होंने जो benefits थे, earning interest with MX, उसके फाइदों को भी याँपर test किया, and especially उन users के लिए, जिन्होंने MX को काफी लंबे समय तक hold करके रखा, तो अब हम उसी example को use करते हुए देखते हैं, कि एक महिने में MX token से इस exchange पे कितनी earnings कर सकते हैं, अब इस वक्त तो चार तरीके हैं कि आप hold कर सकते हो, MX को in MEXC, global and coffee five दे उठा सकते हो, जैसे कि launchpad है, इनका Kickstarter, MD, MX, DeFi तो यह काफी है, तो हम स्टार्ट करते हैं launchpad से, MEXC का एक launchpad है, जो परवाइड करता है global users को platform के, उनको एक opportunity देता है कि assess कर सकते हो, आप पहले projects को जो low cost पे हैं, और यहाँ पर जो MX holders हैं, वो participate कर सकते हैं, वो भी easily किसी भी activity में, MEXC launchpad offer करता है काफी benefits MX holders के लिए, अगर इसको simple way में put किया जा सके, तो जो launchpad है, वो MEXC global का एक new platform है, 3 launchpad projects launch हुए थे November में, और अगर इन 3 launchpads की calculation की जा in November, तो जो monthly revenue है, वो about 3.45 USDT है, and MEXC market November 1 में show कर रही थी, कि जो cost है, एक MX का, वो about 1.74 USDT है, and जो monthly yield है launchpad की, वो as high as 19.82% है, so अगर आप hold करते हो, आपर 1000 MX को इन November में, तो total income range कर जाने थी, as high as 98%, काफी अची बात, अब बात करते हैं, किक starter के बारे में, जो इनका एक event है, जिसमें जो project party है, वो initiate करती है, project की listing के लिए, जो held होता है, during their pre-launch stage of the project, जो project token के air drops होते हैं, वो free of charge होते हैं, जितने भी voting users होते हैं, लेकिन अगर यहां पर voting fail हो जाती है, means, जो एक goal set किया होता है, उसको meet करने के लिए, अगर वो fail हो जाती है, तो MEXC global, उस listing project token को cancel कर देगा, और voting token को unlock कर देगा, यह activity एम करती है, कि जादा से जादा यहां पर high quality projects है, उनको online, उनको track किया जा सके, और यहां पर जादा free air drop benefits मिल सके, platform users को, अगर हम बात करें according to data, तो MEXC है, उन्होंने launch की है, 78 Kickstarter projects नवंबर में, और यह calculation की जाए, 1000 MX participation की हर project में, तो जो expected total income है Kickstarter का, हर phrase का होगा 130 USDT, अगर हम same November वाली figures ने, जैसे हमने पहले ली थी, तो अगर हम consider करें आपर, जो Kickstarter का monthly yield was as high as 7.47%, तो अगर हम hold करते हैं, यहाँ पर 1000 MX tokens को November में, तो income होनी थी as high as 85-86%, next बात करते हैं, MX DeFi की, जिससे बोला जाता है, as users conventional single token staking, मतलब यहाँ पर BTC 8th MX staked होते हैं mining के लिए, और अगर आप यहाँ पर अलग-अलग mining pool से connect कर सकते हो, rewards earn कर सकते हो, at present की बात करें, तो about 7.62% of APY staked है MX pool में, and APY जो होती है, वो change होती है, जितनी staked MX से होते हैं, next बात करते हैं MD के बारे में, तो MD program है, वो event है, जो held होता है, MEX exchange पे for mainstream crypto traders और holders, ताकि वो participate कर सके, and enjoy कर सके project के token air drops को, यहाँ पर आप जीत सकते हो, आप tokens मिल सकते हैं, जो अभी तक list नहीं हुए, या air drops, या और भी, means जितने आप यहाँ पर MX tokens होल्ड करोगे, उतने आपके जीतने के chances बढ़ेंगे, MD, MEXC का global unique event है, यह उनकी launch pad की तरह ही है, लेकिन जो MD है, वो एक तरह से drawing lodge की तरह है, यहाँ पर जो corresponding number of tickets होती है, उनको obtain कर सकते हैं, जितनी users के पास MX की holdings है, तो जो lot winning user है, उसको यहाँ पर subscribe करने की भी जुरूरत नहीं है, and वो obtain कर सकता है, corresponding project के tokens वो भी free में, तो आप सबने देखी लिया होगा, कैसे MEXC का token MX hold करने के काफी फाइदे हैं, काफी earnings हो सकती है, अगर इसकी tweeting fee की बात करो, तो वो भी reduce हो सकती है, and आप यहाँ पर 50% commission भी earn कर सकते हैं, अगर आप यहाँ पर earn कर रहे हैं, through their referral code, तो MXC को obtained लिया जा सकता है, through mining or purchases, और अगर आपको यहाँ पर, means अगर buy करने MXC token को, तो of course, MEXC exchange पर आप उसको कर सकते हो, और साथ साथ आप Hubi Global, ZT and who, इन पर कर सकते हो, अब हम पूरा tutorial देखते हैं, कि किस तन आप MXC token को MEXC पर बात कर सकते हो, सबसे पहले हमें सर्च करना होगा, MEXC exchange, मेक्षूर कि आप सही साइट क्लिक कर रहे हैं, और आप सही वैल पर ही क्लिक कर रहे हैं, हम देख सकते हैं, जब हमने क्लिक इन किया, तो हम आपस कुछ ऐसा अवेलेबल हो जाएगा, तो हमेलेबल हो जाएगा, कापी अपसिंग सकते हो, Markets, Buy Crypto Trade, Derivatives, Finance, Reward Center, Launchpad, आप देख सकते हो, आपको अवेलेबल हो जाएगा, Top Gainers Daily, Top Gainers Weekly, Top Activities, New Tokens लिस्ट पहाने हैं, and Top Future List, New जो आने वाले हैं, आपको अपस्ट आप सकते हो, और फुल आयोस एंज्डॉइड विंडोस स्रपोर्टेड और यहां पर काफी चीज़ें आप देख सकते हो लिस्टेड है और हम चलते हैं कि आप कैसे MX token को यहां पर बाय कर सकते हो MX exchange पर उसके लिए आपको सबसे पहले यहां पर लोग इन करना होगा अगर आप लोग इन अभी तक आप रिजिस्टर नहीं किया है तो आप साइन इप कर लिजिए और उप्शन उएबला एक मुझा एक मुझा एक एमेल तो आप इनके थू कर सकते हों and I am stepping in with login so आपको यहां पर जब अगर मुंबाइल से करोगे तो आपको यहां पर अपना मुंबाइल नम्बर इन्पुट करना है अब हमार पास एक verification code आएगा अगर आप यहां पर phone number के थू कर रहे हो तो आपके बस SMS आएगा and email अगर आप email के थू यहां पर login करोगे तो आपके बस email में available हो जाएगा so हम यहां पर input करना है तो आप देख सकते हो login हो गया है and हमार पास कुछ इस तरह से खुल जाएगा and हमार पस काफी options यहां पर available हो जाएगा verify identity and यहां पर काफी चीज़ें हो जाएगी and make sure कि आप password जो आपका strong हो now हम click करेंगे buy crypto पे जहां पर हम MX token purchase करेंगे so आप देख सकते हो यहां पर buy की option है sell की option है and लेकिन इसके लिए आपको यहां पर KYC करनी means पहले आपको यहां पर KYC पूरी verification कर लीज़े तभी आप किसी जीज को access कर पा so अब हमें trading करने के लिए पहले अपनी KYC वेरिफाइ करनी होगी and KYC को वेरिफाइ करने के लिए means यहां पर 2 options है advanced KYC and primary KYC so आप देखिए अपने comfort level की means आप किस option को चूज करना चाहते है and also जब आप करोगे तो यहां पर credit debit card की details भी डालनी है so that आप deposit withdraw करा सको अब आप market में देखते हैं तो आप यहां पर market में देख सको कि sport markets है and आप देख सकते हो अगर मुझे यहां पर MX token को purchase करना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगी and मेरे पास यह सारी information यहां पर available हो जाएगी so आप देख सको कि और करे यहां पर唇त सकते हो and आप देख सकते हो अब देख सकते हो आप यहां पर तो कि आप किसको यहां सब्पाइब and also यहां पर है कि आप को आप आप को यहां भूपर आ पर anche thoوع के सब्सक्राइबra है तो अब then you can do it यहां पर पनदेना है आपको हैं अज़्य से चलगे फ्याहं मैं यहां पर इतनी Mx-token और मुझे सब्सक्राइब करें जाते हैं एंपर इंपर अपर उनकों के चले सिया कि करें तो यह market trades आपको वेलेबल हो जाएगी जब भी यहां पर कोई limit order लगेगा store limit order लगेगा order history मेरी जो भी होगी वो यहां पर शो हो जाएगी so this is how MEXC किस तारह आप यहां पर MX token को प्रचेस कर सकते हो MEXC exchange पे so I hope आप सब को समझ आ गया होगा so I hope आप सब को समझ आ गया होगा जो हमने आज इस वीडियो में देखा हमने पूरा टुटोरियल भी देखा और हमने यह भी देखा क्या क्या बेनिफिट्स थे MX token को होल्ड करने के लिए and हमने ग्जामपल भी देखी कि जो यूजर्स ने होल्ड है थाउजन the MX tokens को उनको काफी फाइदा भी हुआ था लेकिन आप जो भी इन्वेस्ट्मेंट कर रहे हैं प्लीज परले अपनी प्रोपर रिसर्च कीजिए and तभी इन्वेस्ट्मेंट कीजिए so this was all about today we will come again with another such information till then stay tuned and follow Finn Street for more updates